हेलो गाइज वेलकम टू मैं चैनल गाइज आज मैं आप लोगों के साथ एक हूम ने मिटी शेयर करने आई हूँ जो कि जिससे कि हमारा फेस इंस्टेंट ग्लो होगा वो एक स्क्रब है एक स्क्रबिंग की तरह आप उसको यूज कर सकते हैं हमें कोई ज़रुत नहीं है मार्क स्क्रबिंग कर सकती हैं और आपको इंस्टेंट ग्लो दिखने के लिए मिलेगा कैज उसके लिए सबसे पहले आपको चावल कोई भी चावल अवेलेबल हो आप उस चावल को मिक्सी में पीस के उस चावल का पाउडर बना लिए काई देखे मैंने एक डबा पूरा चावल क पाउडर बनाके इसमें रखा हुआ है इसकी यह ज्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए मतलब हलका दरदरा टाइप आप इसको पीस लेजिए तो आप देखे मैं आपको लेके दिखाती हूँ एक चमश लेंगे आप चाव इसमें आपको मिलाना है तर्ष मीलावेरा पबसें सब्सक्राइब चाहिए भी मिला सकती है लेकिं नीम्दू का बहुत लादमी का लोगों का स्किन सेंसिटीव होता है तो नीम्दू का रस बहुत लोग लगाना नहीं चाहते हैं अपनी संसेटीव इसकिन विद्थे इसलिए मैं आपको इसमें निम्बू का रस को यह स्किप कर रही हूं तो देखे गाइस यह बस इतना आसान था डिया बनाना गाइस इसको आपको अपने फेस पर स्क्रब करना है धीरे-धीर करिएगा ताकि आपके सवेसाल को जादा हार्म ना हो काफ जोर से करते हैं लेकिन आपको बहुत हलके हलके हाथ चाहरे पर लगाना कि हुआ है इसके लिए आपकर अपने बालों को पहले ही बान लेट जाधा चड़ेगा के मैं नहीं कि में निकल गया था तो गाइस इसको आपको अपने के विश्ट कर लीजिए और इसक्रब करते हैं आप आपको इसको अपने फेज़ पर पूरी अच्छी तरह एक लेयर लगा लेनी इसका बग्दम तिक लेयर लगाना है जादा पतला नहीं जादा मोटा नहीं काइस का अटा है न यह हमारी स्कुन को ब्राइट राइट इन जोनों करने का काम करते हैं कोरियन beauty में ज्यादा flood okay है कई यूज होता है छो आपको पता होगा राइस वाडर भाष :「्राइश क्रीम१ १े कोरियन व्यूटी में राइस बहुत बड़ा in a smooth तो ले करता है को ने कि आपको ब्यूटी स्कीन के लिए जैसे कि आपको पता ही कि कई लो is अधिन स्क्रब पर अच्छी तरह इसको स्क्रब करके इसको मोटा लेयर अपने फेस पे लगा लेम और आपको सुखने के लिए दिना तब तक यह अच्छी तरह सूख नहीं जाता है तब तक आपको एपने स्कीन पें फेस को आपको लगे रहे हैं तो देने ड़ाइस मिलते इसको आपि देखें मेरा यह अच्छी तरह सूख गया है अभी मैं पर हल्का सा स्क्रॉब करके और जो इसको वाश का दूंगी इसको आपको का इस्पेस ओश नहीं करना है इसके बाद इसके आपको नॉर्मल तरसे प्ली फेस को तरह करना है और ये से बाद उसस है किलाइट ग्लास । अधा में आपने चैरा लिए तो आपको नॉर्मल वाटर से बाइस करना है तो यह को वाश करके दिखाती है और वश कहा होगा मेरी किलम sobre काफी अच्छा लगता है यह दिया हुआ है और इससे आपको कोई हम भी नहीं होगा क्योंकि यह नैच्रल है हूममेड है इसके बाद आपको एक अच्छा मोश्राइजर अपने फेस पर यूज़ कर लेना है मैं यूज़ करती हूं तो आप यह अच्छी तरह से मसाज कर लीज कर लेना है और आप कहीं भी बाहर जाने के लिए हैं वाओ कि मुझे तो यह पार्लर लाइक लो लगता है मैं कहीं भी जाने से पहले अगर मेरे को जल्दवाजी है तो मैं यह स्क्रप जरूर यूज़ करती हूं और उसके बाद आपको कुछ भी अपने फेस पर यूज़ कर करने के जुर्ट है अगर आपको यसा लगता है अगर आप फॉंडेशन लगाती है यहां अकर आप प्रृफर करती हैं तो आप फॉंडिशन लगा सकती है बट देखिए गाइस ग्लो तो मैं आपको वीडियो कैसा लगा मैं आपको बोलूँगी कि आप पीए डियाइवाइज ज़रूर एक बार यू इस्तमाल करें अपने फेस पे और अपना रिजल्ट में शेयर करें गाईज अगर आपने मेरे चैनल को बिताथ सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब क करिए और दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करिए दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें थांक यू तो